जी अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा topic contributions of Muslim scientists. ये कंट्रीब्यूशंस हम लाइट या आई या विजन के हवाले से पढ़ेंगे। अब इन फील्ड्स में दो मुसलमान साइंसदान ऐसे हैं जिनकी कंट्रीब्यूशंस बहुत ज़्यादा हैं, एक है Ali Ibn Isa और दूसरे हैं Ibn al- Haytham. तो उन दोनों की कंट्रीब्यूशंस क्या हैं आई के हवाले से, इमेज फॉर्मेशन के हवाले से, इन सब चीज़ों के हवाले से हम बात करेंगे आज। अब इसमें जो हमारे पास पहले साइंसदान हैं जिनका हम जिक्र करने वाले हैं वो हैं जी Ali Ibn Isa साहब। ये ऊपर वाले साहब जो हैं ये Ali Ibn Isa हैं। इनकी सबसे जो बड़ी कंट्रीब्यूशन है मेरा बेटा in the field of light और in the field of image formation और साइट, वो है जनाब कि इन्होंने, Ali Ibn Isa ने, ये 950 में पैदा हुए। ये भी आपको याद रखनी चाहिए चीज़ें, इनकी जो लाइफ स्पैन होते हैं समटाइम्स एग्जामिनर पूछ लेता होता है, यूजुअली नहीं पूछता होता, समटाइम्स वो पूछ लेता होता है। So you people need to remember that as well. अच्छा जी, इनकी सबसे बड़ी कंट्रीब्यूशन ये है मेरा बेटा कि इन्होंने लिखी थी तीन किताबें जनाब। सो he wrote 3 books, और उन तीन किताबों में ये तीनों की तीनों किताबें इंटरेस्टिंगली ऑप्थेल्मोलॉजी पे थी। ये जो ऑप्थेल्मोलॉजी है इसके बारे में बेटा मेरा बच्चा हम कहते हैं कि this is actually the study of diseases and surgery of eye. मेरा बच्चा बायो की वो ब्रांच जिसमें हम आंख की बीमारियों और उसकी सर्जरी के बारे में पढ़ते हैं उसको हम ऑप्थेल्मोलॉजी कहते हैं। अच्छा, इन्होंने ऑप्थेल्मोलॉजी पे बुनियादी तौर पर तीन किताबें लिखी थी Ali Ibn Isa साहब ने, और उन तीन किताबों में इन्होंने कुछ बीमारियों का भी बताया और कुछ बीमारियों का इलाज भी बताया। So he talked about 130 diseases. अब उस दौर में देखिए, आज से 1000 साल पहले इन्होंने कुछ तकरीबन 130 बीमारियों के बारे में बताया जो सारी की सारी आंख से मुतालिक थी। And he also talked about 143 drugs, और तकरीबन 143 ड्रग्स के बारे में भी इन्होंने इंफॉर्मेशन शेयर की अपनी उन तीन किताबों में। तो ये थे Ali Ibn Isa. इसके बाद अगर हम आगे चलें तो हमारे पास जो दूसरे मुसलमान साइंसदान हैं जिनकी इस फील्ड में बहुत ज्यादा कंट्रीब्यूशन है वो हैं जी Ibn al- Haytham. Ibn al- Haytham इनका उर्दू में नाम है और अंग्रेजी में इनको Ibn al- Haytham भी कहते हैं। सो ये दोनों नाम इनके पुकारे जाते हैं जी, इब्नुल हिशम भी और इब्नुल हिथम भी। ये जो इब्नुल हिशम साहब हैं, इनकी तो कंट्रीब्यूशन मेरा बच्चा ऐसे समझिए कि बहुत ही ज्यादा है। ये नीचे वाले साहब जो हैं ये इब्नुल हिशम है। He is called the father of optics. इनको ना बेटा फादर ऑफ ऑप्टिक्स कहते हैं। अब ऑप्टिक्स भी बुनियादी तौर पर ऑप्थेल्मोलॉजी की तरह एक ब्रांच ही है, और ऑप्टिक्स के बारे में हम कहते हैं कि this is actually the study of behaviour of light. Light का जो बिहेवियर है मेरा बेटा, उसकी स्टडी को हम ऑप्टिक्स कहते हैं। तो इन्होंने इस हवाले से काम किया था। इनकी एक किताब है that is very famous and that book is Book of Optics. इस बुक ऑफ ऑप्टिक्स में इन्होंने अपने जमाने से आगे की बातें की, ऐसे समझिए। इनकी ये जो किताब थी ये कई सौ सालों तक यूरोप में एज अ करिकुलम पढ़ाई जाती रही। इतना रिच कंटेंट और इतनी ज्यादा डिटेल में, डेप्थ में इन्होंने चीजों को एक्सप्लेन किया था। चार पांच चीजों की बात करते हैं जी जो इन्होंने, जिन पे इनका काम है। इन्होंने प्रोसेस ऑफ साइट जो है कि कोई चीज हमें दिखाई कैसे देती है उसके हवाले से काम किया। इन्होंने इमेज फॉर्मेशन, आंख में इमेज फॉर्मेशन कैसे होती है, उस हवाले से इनका काम था जी। इसके अलावा इनका काम था पिन होल कैमरा के हवाले से। तो ये तीन चार चीजें हैं that you people need to remember about Ibn al Haytham, कि इन्होंने प्रोसेस ऑफ साइट के बारे में बताया, इन्होंने बेटा इमेज फॉर्मेशन के बारे में बताया इब्नुल हिशम साहब ने, और इन्होंने पिन होल कैमरा के बारे में बताया in his book, Book of Optics. That was one of the very best books in the field of optics. आज के लेक्चर में हमने इन दो असहाब की कंट्रीब्यूशंस पढ़ी। आज के लेक्चर के लिए इतना ही। See you in the next lecture. अल्लाह हाफिज।